Good morning my dear student. Today we will con- uh, continue 11.1 class 5th maths question number 7. Express is the following speed in kilometer per hour. अब आपको स्पीड निकालनी है किलोमीटर पर आवर में। आपको गिवन क्या है क्वेश्चन में? मीटर पर सेकंड। अब मीटर पर सेकंड को आपको किलोमीटर आवर्स में कन्वर्ट करना है या चेंज करना है। आपका क्वेश्चन है 18 metre per second, 5 metre per second, 24 metre per second, D number है 80 मीटर पर सेकंड, ई नंबर है 14 मीटर पर सेकंड। तो सबसे पहले तो हम जानते हैं कि वह सोल्यूशन करते हैं, उसको जानने के पहले हमको ये पता होना बहुत ही जरूरी है कि 1 किलोमीटर इक्वल 1000 मीटर होता है और 1 आवर्स इक्वल 3600 सेकेंड होता है। ठीक है, सबसे पहले तो हमको ये पता होना चाहिए। अब 1 मीटर में कितना होता है, तो 1 डिवाइडेड 1000 किलोमीटर। और 1 मिनट में कितने सेकेंड आवर्स होते हैं, 1 डिवाइडेड 60 आवर्स। और सेकेंड वन, वन सेकेंड में कितने आवर्स होते हैं, तो 1 डिवाइडेड 3600। चलिए अब हम सवाल को लगाना स्टार्ट करते हैं। आपका ए नंबर है, ए को हमने स्पीड निकालनी है तो 18 मीटर और सेकंड में कुछ नहीं तो हम 1 सेकंड ले लेते हैं। ठीक है, 18 मीटर को जब हमने किसमें कन्वर्ट किया, किलोमीटर में, तो हम क्या करेंगे, 18 इंटू 1 डिवाइडेड 1000। अब 1 सेकंड को यदि हम आवर्स में कन्वर्ट करेंगे तो 1 इंटू 1 डिवाइडेड 3600। अब आप देखेंगे कि हमने क्या किया है कि ये जो 3600 ये कहाँ चला जाएगा, ऊपर जाएगा। ठीक है, वो तो मल्टीप्लाई जैसे होता है उस तरह होगा। तो 18 इंटू 3600 डिवाइडेड 1000, तो 0 0 तो कैंसिल हो गए आपके। अब टू नाइन जो एटीन और टू फाइव जब टेन। अब नाइन इंटू थर्टी सिक्स किया आपने, 324 आया। अब 5 से आपने डिवाइड किया तो 64.8 किलोमीटर पर आवर्स आएगा। बी नंबर का क्वेश्चन है, इसका क्या है, 5 मीटर पर सेकेंड है, तो स्पीड निकालेंगे 5 मीटर डिवाइडेड 1 सेकेंड, सेम उसी तरह कि 5 इंटू 1 डिवाइडेड 1000 और 1 सेकेंड को जब हम कन्वर्ट कर रहे हैं आवर्स में तो 1 इंटू 1 डिवाइडेड 3600।
तो आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन है तो five metre divided one second, तो फाइव इंटू थाउजेंड और divided one into one divided thirty six hundred. इसको किसमें कन्वर्ट किया हमने? किलोमीटर पर आवर्स में, ठीक है, किलोमीटर पर आवर्स में कन्वर्ट किया। यहाँ पे इक्वल का निशान होगा तो यहाँ इक्वल क्या आ जाएगा, five into thirty six hundred divided thousand, zero zero cancel हो गया, फाइव पंजा फाइव, फाइव टू जा टेन, तो आपका थर्टी सिक्स में जब आपने टू से डिवाइड किया तो एटीन किलोमीटर पर आवर आ जाएगा। इसी तरह सी नंबर का क्वेश्चन क्या था आपका, ट्वेंटी फोर मीटर पर सेकेंड, तो twenty four metre divided one second equal twenty four into one divided thousand और वन फिर डिवाइड कर देंगे one into one divided thirty six hundred, ठीक है। जब हमने आपने मल्टीप्लाई किया तो ये थर्टी सिक्स ऊपर चला जाएगा, तो twenty four into thirty six hundred और divided one thousand, zero zero cancel हुआ। अब आपका देखिए टू फाइव जा टेन, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, ट्वेल्व को थर्टी सिक्स से आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना आया four hundred thirty two divided five, आपका कितना आ गया eighty six point four kilometre per hours. अब आपका डी नंबर का क्वेश्चन क्या है, आपका डी नंबर का एट्टी मीटर पर सेकेंड। अब एट्टी मीटर पर सेकेंड को आपने स्पीड में लगाया एट्टी मीटर वन सेकेंड। अब इसको कन्वर्ट करेंगे किसमें, किलोमीटर आवर्स में, तो eighty into one divided thousand फिर divided one into one divided thirty six hundred, eighty into thirty six hundred divided thousand, zero zero cancel हो गया, एट को थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई किया two hundred eighty eight kilometre पर आ गया, पर आवर्स आ गया। अब ई नंबर का क्वेश्चन आपका क्या दिया था कि फोर्टीन मीटर पर सेकेंड, ठीक है, तो fourteen metre divided one second को आप किलोमीटर आवर्स में चेंज करेंगे तो fourteen into one divided thousand, फिर डिवाइड करेंगे one into one divided thirty six hundred, तो fourteen into thirty six hundred divided thousand, zero cancel, ठीक है, फिर टू सेवन जा फोर्टीन, टू फाइव जा टेन, फिर seven into thirty six divided five, जब मल्टीप्लाई किया two hundred fifty two divided five तो fifty point four kilometre per hour आ गया। ई नंबर का क्वेश्चन है इसी तरह, ई नंबर में था आपके फिफ्टी एट मीटर पर सेकेंड, तो फिफ्टी एट मीटर पर सेकेंड को आपको ऐसे ही करना है कि 58 किलोमीटर आवर्स में चेंज करेंगे तो 58 into one divided thousand divided one into one divided thirty six hundred, तो 58 into thirty six hundred divided thousand, zero zero cancel हुआ। फिर टू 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 जा फोर, टू नाइन जा एटीन, टू फाइव जा टेन, ट्वेंटी नाइन और थर्टी सिक्स को आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आ गया one thousand forty four. Divide किया फाइव से तो two hundred eight point eight kilometre per hours. Thank you.